आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, कर्नाटक की हम बात करेंगे। कर्नाटक के बाद हम बात करेंगे अभी, आप बहुत लोगों को यह पता नहीं होगा कि ज्यादातर हिंदू मंदिर सारे लगभग लगभग सारे क्या, हाँ लगभग लगभग सारे ही आप मान लीजिए, वो सरकार के कंट्रोल में है। तो समझिए इस बात को, ये बहुत ज्यादा जरूरी है। तो कर्नाटक ने अभी फिर से एक टेम्पल बिल क्लियर किया है, जिससे टेम्पल टैक्स बिल, अब आप ये समझिए कांग्रेस की सरकार है वहां पे, बीजेपी कह, अब बीजेपी भी कह रही है, लेकिन आप ये समझिए कि इसमें कोई दूध का धुला नहीं, ना बीजेपी ना कांग्रेस। अभी मैं आपको बता दूंगा, चीजें क्लियर हो जाएंगी। तो यहां पे हमारा शानदार कोर्स जिसकी आज लास्ट डेट है, आज रात 12 बजे सेल खत्म करेंगे क्योंकि कल से क्लासेस शुरू होंगी। आज पे ही हम ग्रुप बना देंगे, ठीक है ना। तो सुपर एक्सप्रेशन, अपने गुस्से को आप कंट्रोल में रख सकते हैं, इमोशन को कंट्रोल में रख सकते हैं, ना कह सकते हैं आप, परसुएसिव कम्युनिकेशन, ठीक है ना। तो यहां पे क्या है, खबर क्या है कि पहले हम खबर देख लेते हैं, उसके बाद हम आपको चीजें बताएंगे कि जो कांग्रेस सरकार है वो, इसको समझ लीजिए, religious endowment charitable bill assembly में पास हो गया है। अब स्टेट गवर्नमेंट जो है वो 10% टैक्स Hindu temple से कलेक्ट कर सकती है, जिसका 1 करोड़ के ऊपर रेवेन्यू है। अब ये जो टेम्पल्स हैं 10 लाख से 1 करोड़, उसको 5%, मैं इसके बिल्कुल भी समर्थन में नहीं हूं। भारत में 1817 में अंग्रेजों ने सोचा, बहुत ध्यान से सुनिएगा, मैं आपको कहानी बताता हूं, कि हिंदुओं, हिंदू जो मंदिर है उनको अपने कंट्रोल में ले आओ। बहुत सारी थ्योरीज दी जाती है, अभी हम उसके बात नहीं करेंगे। मेन ये है पैसा, बिल्कुल पैसा, जितना मैंने पढ़ा है। मंदिर जो थे वो उसकी वजह से शहर बने, उसकी वजह से भारत बना, समझिए इस बात को। टेम्पल टाउन्स एक ट्रेडिंग टाउन भी होते थे। सोमनाथ जो सबसे पुराना मंदिर है वहां पे ट्रेड भी होता था, बहुत कुछ होता था। वो कल्चरल सेंटर्स होते थे, वो लर्निंग सेंटर्स होते थे, मंदिर स्कूल होते थे। और मंदिरों से बहुत जबरदस्त, मतलब मंदिर बहुत भव्य बनाए जाते थे, लोग दूर दूर से देखने भी आते थे, उसको स्टडी भी करते थे। स्कूल ऑफ आर्ट्स बनी, बहुत सारे Mathura school of art, Gandhara school of arts. अंग्रेजों ने इसको अपने कब्जे में ले लिया, क्या हम कंट्रोल करेंगे। 1863 में endowment act, Hindu charitable endowment act pass हुआ। उसके बाद उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद उन्नीस सौ इक्यावन में H R and C E, Hindu religious and charitable endowment act pass होता है। इसके तहत भारत के जो मंदिर हैं वो सरकार के कंट्रोल में हैं। सिर्फ मंदिर, दरगाह कंट्रोल में नहीं है, मस्जिद कंट्रोल, वक्फ बोर्ड है, ऐसा नहीं है, वक्फ बोर्ड है, लेकिन दोस्तों पूरी तरीके से सरकार का कंट्रोल नहीं है उनके पास। चर्चेस कंट्रोल में नहीं है, गुरुद्वारे कंट्रोल में नहीं है, उनकी कम्युनिटीज उसको हैंडल करती है, लेकिन हिंदू मंदिर जो है वो सरकार के कंट्रोल में है। और आपको बता दूं, देश में 35 से ज्यादा ऐसे नियम हैं जो ये कहती है बात। हर राज्य में अपने अपने नियम हैं। 4 लाख से ज्यादा मंदिर है, बहुत ज्यादा रेवेन्यू आता है। एग्जाम्पल के तौर पे केरल में पद्मनाभन जो मंदिर है उसका सालाना खर्च है चार लाख करोड़ दिन का, मतलब काफी ज्यादा खर्च होता है, लेकिन ढाई लाख करोड़ उसको दिए जाते हैं। किसके द्वारा? दो साल पहले सदगुरु ने, जग्गू जग्गी वासुदेव ने, उन्होंने एक फ्री टेंपल मूवमेंट शुरू किया। केरल के लगभग चालीस हजार टेंपल जो हैं वो तमिलनाडु सरकार के अंदर है। अब आपको बता दूं कि जो पैसा आता है, आपको लगता है वो मंदिर के पास नहीं जाता है, वो एक बैंक अकाउंट में जाता है। उसके बाद मंदिर जो है वो सरकार से परमिशन लेते हैं, वहां से पैसा मिलता है। तो ढाई लाख करोड़ खाली दिया जाता है यहां पे पद्मनाभन, जितना खर्चा उतना नहीं दिया जाता। और ऐसी बहुत जगह, बिहार जो सरकार है वो चार परसेंट मंदिरों पे कलेक्ट करती है, पूरा कंट्रोल है। तमिलनाडु में चार से बारह परसेंट है। केरल में तो बोर्ड बनाए गए हैं, पांच बोर्ड बनाए गए हैं अलग अलग, ठीक है ना, देवस्वामी बोर्ड उसको बोला जाता है। तो बेसिकली राज्यों में सिद्धि विनायक जो बहुत, जब गणेश चतुर्थी आती है, एक हफ्ते की कमाई साठ लाख के करीब हो जाती है, साठ लाख करोड़ के, मतलब छह लाख, बहुत पैसा आता है, ठीक है। अब ये जो हजारों करोड़ रुपए है, इसका एक अच्छा खासा परसेंट सरकार रखती है। और जैसे तमिलनाडु की बात करें तो वहां तो आपको सरकार की परमिशन लेनी पड़ती है। जगन्नाथपुरी की भी बात हुई, तो बात इतनी सी है कि इसके बहुत बड़ी कैंपेन चली, मामला भी कोर्ट में कि Free Hindu temples. अब आर्टिकल 25 से लेकर 28 तक ये right to freedom of religion है। अब इसमें स्पेशल स्टैंड्स के अंदर ही सरकार जो है वो मंदिरों को अपने कंट्रोल में ले सकती है, वरना जो मंदिर की कमेटी है वही उसका देखरेख करेगी। अब गुरुद्वारा हो गया, गिरजाघर हो गया, मस्जिद हो गया, उन पर सरकार का कोई दखल नहीं है, समझ रहे हो। कोई भी कितना भी चिल्ला ले, कोई भी रूल का हवाला दे दे, बट कोई जितना हिंदुओं का हिंदू के ऊपर कंट्रोल है मंदिरों के ऊपर, वो सरकार का उतना कंट्रोल नहीं है उन सब पे। तो एक तो ये सेक्युलर कैरेक्टर को हटाता है। भाई जितना वैष्णो देवी से ले रहे हो चंदा, मतलब जितना मतलब डोनेशन से तो मंदिरों का चलता है, लेकिन जितना आप वैष्णो देवी से अगर आप सरकार को उस पर कंट्रोल है तो उतना ही कंट्रोल आप अजमेर शरीफ दरगाह पे करो। लेकिन वहां पे तो शायद सरकार को पता भी नहीं होगा कितना पैसा आ रहा है। तो वही मैं बता रहा हूं कि ये हमको समझना चाहिए। तो एक साल पहले इस पर काफी बवाल हुआ, मामला कोर्ट में पहुंचा। अश्विनी उपाध्याय जो है तो वो याचिका करता था। इससे दिक्कत क्या है, बहुत सारे मंदिर जो है वो टूटी फूटी हालत में है। अब इन मंदिरों का कहना है कि हमको कंट्रोल वापस चाहिए अपने, क्योंकि देखिए जो मंदिर टूटी फूटी हालत में है, जो हमारे पास पैसा आएगा हम उस पैसे से मंदिरों को रिपेयर करवाएंगे, हम वेधशालाएं खोलेंगे, हम लर्निंग सेंटर्स बनाएंगे, हम उत्थारी करेंगे, हम चीजों को अच्छा करेंगे। अभी क्योंकि सरकार के पास है, अच्छा अब सरकार में जो लोग हैं उनको सैलरी भी आप हमारे पैसे से ही दे रहे हो, जो ये पूरा एच आर एन सी मतलब जो अलग अलग बोर्ड्स में लोग बैठे रहे एडमिनिस्ट्रेटिव पदों पे, उसकी सैलरी भी आप हमारे पैसों से ही दे रहे हो।
तो बात यह है कि आप हमारे मंदिर हमको वापस कर दो, जरूरत क्या है आपको मंदिरों पे? कंट्रोल करो तो सब पे करो, नहीं करो तो किसी पे मत करो, बिल्कुल कहना सही है। तो कितना भी कोई बोल ले बीजेपी कांग्रेस, भाई इतना ही दम है तो हटा दो ये एक्ट, बट कोई नहीं करेगा, सब पॉलिटिक्स है, सबको पैसा चाहिए। तो ये हिसाब किताब है। तो अब कर्नाटक सरकार ने, कांग्रेस की सरकार है, वहाँ पे बोला है कि अगर एक करोड़ से ऊपर रेवेन्यू है तो दस परसेंट आपको टैक्स देना पड़ेगा, दस लाख से एक करोड़ के बीच है तो पांच परसेंट आपको टैक्स देना पड़ेगा। एक कॉमन पूल फंड बनाया जाएगा under Hindu religious institution and charitable act department, जो कि मैंने अभी आपको बताया, जिससे रिलीजियस एक्टिविटीज होंगी कर्नाटक में। अब भारत में बहुत सारे मंदिर है, कर्नाटक में बहुत सारी, साउथ में द्रविडियन स्टाइल ऑफ आर्किटेक्चर है, मैं तो देखता हूं मुझे दुख होता है। तमिलनाडु में तो जब याचिका डाली गई थी सुप्रीम कोर्ट में, तमिलनाडु का मैटर था, तो दोस्तों उसमें यह आया था कि बहुत सारे मंदिर जो है वो बंद हो जाएंगे, काफी मंदिर जो है वो बंद होने की कगार पे हैं, क्योंकि वहां पे पैसा नहीं है देने को, यह हिसाब किताब चल रहा है। तो अब यहां पे जो मुजरई मिनिस्टर रामलिंग रेड्डी हैं, उन्होंने अमेंडमेंट लाया असेंबली में और बोला कि जो फंड है ये वेरियस एमिनिटीज टेम्पल्स को देगा। Insurance cover death relief fund जो है ये टेम्पल पे जिनको अर्चक्स बोला जाता है उनको मिलेंगे, स्कॉलरशिप उनके बच्चों को मिलेगी, चालीस हजार जो पुजारी उनको मिलेगी, पैंतीस हजार टेम्पल है अंडर मुजरई डिपार्टमेंट, ठीक है, जिसमें से दो सौ पांच ऐसे हैं जिनकी इनकम पच्चीस लाख पर सालाना है, उनको ग्रुप ए में डाला गया है, ठीक है। दस लाख से एक करोड़ में पांच परसेंट टैक्स है। एक सौ तिरानवे ऐसे हैं जिनकी पांच लाख से पच्चीस लाख है, उनको ग्रुप बी में डाला गया है, और चौंतीस हजार टेम्पल इनको पांच लाख से नीचे इनको ग्रुप सी में डाला गया है। तो ग्रुप ए टेम्पल जो है वो दस परसेंट रेवेन्यू जनरेट करते हैं, कलेक्शन जो होते हैं सेंट्रल फंड से। ग्रुप बी पांच परसेंट रेवेन्यू जनरेट करते हैं, और जो ग्रुप सी टेम्पल उन पर कोई टैक्स नहीं लगाया जाएगा। तो ये ऐसी बातें बोली गई हैं, ठीक है ना, कि यहां पे जो मतलब जो टेम्पल है दस करोड़ से ऊपर का रेवेन्यू है तो दस परसेंट, और दस लाख से एक करोड़ है तो पांच परसेंट, ठीक है, और उसके नीचे फिर जो है वो किसी को टैक्स नहीं देना है। फंड्स जो है वो अभी राज्य धार्मिक परिषद के अंदर आता है, और इसमें ग्रुप सी कैटेगरी को भाई जो पैसा हम जनरेट करेंगे उससे आपका ही भला होगा, ऐसा सरकार का कहना है। तो ग्रुप सी कैटेगरी टेम्पल को जो है वो पैसे दिए जाएंगे, रिलीफ दिया जाएगा। स्टेट हाई लेवल कमेटी और डिस्ट्रिक्ट हाई लेवल कमेटी जो है उन्होंने बोला कि भाई देखिए प्रपोजल्स आप करिए ताकि ग्रुप ए टेम्पल्स को चीजें कर सके। जो बिल है इसमें ऑपोजिशन हुआ नहीं, किसी में ऑपोजिशन, इन सारी चीजों में जहां पैसे आती है ना, बीजेपी कह रही है एंटी हिंदू, बट मैंने बताया इसमें कोई सगा किसी का नहीं है। ये समझिए कि या तो आप सब पे लागू कर दो, सिंपल सी बात है, चर्च पे भी लागू करो, गुरुद्वारे पे भी लागू करो, मस्जिदों पे भी लागू करो, सब पे लागू करो, बुद्धिस्ट टेम्पल पे भी लागू करो, या फिर आप हटा लो। तो इन दोनों में से कोई एक चीज कर दो। तो अब इस पे काफी बवाल हो रहा है, बट यही है जो है शायद बहुत लोगों को नहीं पता होगा। तो ये लेक्चर था, I hope आपको समझ में आया होगा। कुछ करना पड़ेगा वैसे इसके लिए। बाकी आप हमारे कोर्स को जरूर अवेल करें, लास्ट डेट है, कुछ नहीं पड़ता है। This is Siddhant Agnihotri signing off.